Good morning student, welcome in the class tenth. आज हमारा वीडियो साइंस वन कक्षा दसवीं का आ, हम लोग देख देख रहे हैं और जिसमें आ, जो हमारा पाठ चार शुरू है उसका नाम है विद्युत धारा के प्रभाव। विद्युत धारा के प्रभाव में इसके पूर्व वीडियो में हमने देखा है स्टूडेंट्स विद्युत परिपथ में ऊर्जा का स्थानांतरण और उसके पश्चात हमने देखा हुआ था विद्युत धारा का ऊष्मीय परिणाम। इसके उपरांत आप लोगों को कुछ हल्के हुए उदाहरण मैंने बताए हुए थे और आप लोग को वो बहुत अच्छे से समझ में आए स्टूडेंट्स और बहुत सारे बच्चों ने उसकी फ़ोटोकॉपी लेकर मुझे व्हाट्सएप पे सेंड की हुई है। इसके उपरांत आज हम लोग जो भाग देखने वाले हैं उसका नाम है स्टूडेंट्स विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव में जैसे आप अभी देख पा रहे हैं, आप लोगों ने पिछली कक्षा में भी विद्युत चुंबकीय क्षेत्र के बारे में पढ़ा हुआ है। आज हम लोग विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव में विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव हम लोग सीखने वाले हैं। तो चुंबक के बारे में हमने पिछली कक्षा में अध्ययन किया हुआ है। चुंबकीय बलरेखा का क्या अर्थ है यह भी समझा हुआ है, परंतु विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र का कुछ संबंध है या नहीं, ये हम लोग को देखना समझना उचित होगा और इसके लिए ये वीडियो आप लोग ज़रूर देखिए। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम लोग देखने वाले हैं magnetic effect of electric current यानी विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, जहां पर हम लोगों को एक 9 वोल्ट सेल लेना है और ये एक्सपेरिमेंटल जो है ये हमें इस सेल द्वारा ही करना है, जिसमें आप लोगों को एक कनेक्टर लेना है। इस कनेक्टर के दोनों सिरों को जोड़ने के लिए आ, हम लोग को इसका यूज़ करना है। अब हम लोग ये लेंगे एक सिंपल वायर, इसको हम लोग कनेक्टिंग वायर भी कहते हैं। इसका उपयोग हम लोग लेबोरेटरी में कहते हैं। और हमारे सामने है एक मैग्नेटिक नीडल, जिसको हम लोग चुंबक सुई भी कहते हैं। इसका रेड टर्मिनल जो होता है नॉर्थ पोल को दिखाता है और हमारे पास है एक बार मैग्नेट। और अब इस मैग्नेट का उपयोग करके हम लोग इस सुई की डिफ्लेक्शन चेक करेंगे, है ना। तो अब देखते हैं ये बार मैग्नेट जब मैं इसके पास लेकर आता हूँ तो ये जो नीडल है ये आपको लेफ्ट हैंड साइड में डिफ्लेक्शन शो कर रही है, है ना स्टूडेंट। और जैसे ही मैं इसको दूर लेके जाता हूँ तो ये अपनी जगह पर आ जाती है। और एक बार देखिए इसके पास लेके आता हूँ तो ये डिफ्लेक्शन शो करती है और दूर लेके जाता हूँ तो ये रुक जाती है। अब मैं क्या करूँगा कि इस नीडल को मैग्नेट के पोल को बदल देने के बाद चेक करता हूँ कि ये किस तरह से सुई की नोक हम लोग को दिखाती है। देखिए बार मैग्नेट की अभी पोल मैंने बदल दिए हैं। इसका डिफ्लेक्शन देखिए विरुद्ध दिशा में होता हुआ आप लोग को दिख रहा है राइट हैंड साइड, और जैसे मैं दूर लेके गया तो ये अपनी जगह पर आ गई। और एक बार मैंने यदि इसको पास लेके गया तो और वो उसी दिशा में आप लोग को घूमती हुई दिखाई देगी। अब स्टूडेंट यही काम हम लोग करंट यानी विद्युत धारा से करके देखते हैं। अब देखिए सेल को हम लोग कनेक्टर से इस तरह से जोड़ लेते हैं। अब जोड़ लेने के बाद आप लोग को इसके दो वायर्स को खुले ही रखना है। अब एक जो कनेक्टिंग वायर हमने लिया हुआ था, इस कनेक्टिंग वायर के ऊपर हम लोग इस तरह से नीडल को रख देंगे। अब नीडल देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से रख दी है। अब ये कनेक्टर के दोनों वायर्स को इस कनेक्टिंग वायर को जोड़ लेने के बाद नीडल का डिफ्लेक्शन हम लोग चेक करके देखते हैं स्टूडेंट। देखिए यहाँ पे जैसे ही मैं इसको कनेक्ट करता हूँ तो ये इसका डिफ्लेक्शन आपको आपके राइट हैंड साइड की तरफ झुकते हुए दिखा दिए, दिखाई दे रहा है ये चुंबक सुई, है ना। अब इस नीडल, इस सेल को मैं उल्टा करके इसके वायर को दोबारा कनेक्ट करके देखूँगा तो देखिए स्टूडेंट ये जो नीडल है, मैग्नेटिक नीडल है, वो आपको इसकी डायरेक्शन दूसरी दिशा में दिखाई दे रही है। तो इसका ये मतलब है कि दोबारा यदि इसके वायर इस पहले की तरह कनेक्ट करके देखेंगे तो इसकी जो दिशा है वो बदल जाती है। इसका मतलब क्या है, जब इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है तो कंपास की नीडल घूमती है और इलेक्ट्रिक करंट बंद होती है तो कंपास की नीडल रुक जाती है। इसे ही इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहते हैं। अब आपके सामने यहाँ पे कंपास की नीडल घूमती हुई दिखाई दे रही है, एक इलेक्ट्रिक बल्ब जलता हुआ दिख रहा है, बैटरी का कनेक्शन हमने उसी तरह से किया हुआ है। जब हम लोग स्विच ऑन कहते हैं तो ये इलेक्ट्रॉन घूमना शुरू होते हैं और कंपास की नीडल घूमती है, और जैसे ही स्विच ऑफ होता है तो ये लाइट ग्लो होना बंद हो जाता है और ये सुई भी रुक जाती है। अब हम एक नया प्रयोग करके देखेंगे जहाँ एक लोहे की कील के चारों ओर कॉपर वायर यानी तांबे की तार लपेटी गई है और उसके दोनों सिरों से बैटरी को जोड़, जोड़ा हुआ है। इस प्रयोग में आपको क्या करना है कि एक कील लेनी है, कील के चारों ओर कॉपर वायर को इस तरह से जोड़ लेना है, तांबे की तार को जोड़ लेना है। अब देखिए स्टूडेंट्स, यदि इस कील को मैं इस पेपर क्लिप्स को टच करता हूं तो इन पेपर क्लिप्स के ऊपर कोई भी असर नहीं हो रहा है, परंतु यदि यही कील को इस कील में जुड़े हुए कॉपर वायर को मैं एक बैटरी के साथ जोड़ता हूं और तब उसके बाद हम लोग इस पेपर क्लिप्स के इसके बाद इसके इसको टच करके देखते हैं तो सभी पेपर क्लिप्स एक लाइन में जुड़ जाते हैं। और कितना मज़ेदार है ना ये कि ये एक्सपेरिमेंट आप लोग करके देखेंगे, है कि नहीं। इसमें हो क्या रहा है स्टूडेंट, ये कील आपके सामने जो है दिखाई दे रही है, इसके अंदर होते हैं बेटा एटम्स, और एटम्स में होते हैं बहुत सारे इलेक्ट्रॉन, जैसे कि आपको इस आकृति में आप देख पा रहे हैं। इस आकृति में हरे रंग के दिशाहीन इलेक्ट्रॉन आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। वे इनकी डायरेक्शन फिक्स नहीं है, जो इधर उधर कहीं पे भी घूमते हुए आप लोग को दिखाई देते हैं, है ना। और जब इसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होता है या फिर किसी बैटरी के साथ इसको जोड़ा जाता है तो इनकी जो डायरेक्शन होती है सभी इलेक्ट्रॉन्स की, वो एक दिशा में बदल जाती है। देखिए जैसे आपको इस आकृति में आप देख पा रहे हैं, इन दोनों कॉपर वायर्स के कनेक्शन को मैंने बैटरी के साथ जोड़ा है और जैसे ही इलेक्ट्रिक फ्लो इसमें से होता हुआ बहता हुआ आप लोग को दिखा, तुरंत इनकी डायरेक्शन बदल जाती है और ये एक उचित डायरेक्शन में बदल जाते हैं और उसी के वजह से इस तार में विद्युत धारा के द्वारा चुंबकीय प्रभाव हमें दिखाई देता है। अब हम लोग चलते हैं हमारे अंतिम प्रयोग की तरफ, एक्सपेरिमेंट में, जिसमें हम लोग को एक कॉपर वायर लेना है, एक की यानी कि कुंजी लेनी है, एक बैटरी लेनी है और एक कार्डबोर्ड लेना है जिसमें से बीच में उसको एक होल हो, एक छेद हो। और अब इस तरह से जब हम लोग इसके कनेक्शन करते हैं तो एक देखिए बेटा, कार्डबोर्ड जो है जिसे हम लोग एक गत्ता कहते हैं, उसके आर पार जाने वाली एक मोटी तार हम लोग यहाँ पे जोड़ लेते हैं और यहाँ पे कुछ लोहे का बुरादा इसके ऊपर डाल देते हैं। जब बैटरी से कनेक्शन स्विच ऑन करने के बाद कनेक्शन होता है तो ये इलेक्ट्रॉन्स का जो फ्लो होता है वो निगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल में इस तरह से घूमता हुआ आपको दिखाई देता है। अब इस कार्डबोर्ड के ऊपर आपने कुछ लोहे का बुरादा डाला हुआ था, वो एक वृत्ताकार स्थिति में घूमते हुए आपको दिखाई देते हैं, परिस-, परितः विशिष्ट वृत्ताकार स्थिति में यह आपको घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब जैसे मान लीजिए कि बैटरी को मैंने उल्टा कर लिया तो इनका इलेक्ट्रॉन का प्रवाह जो है वो उल्टी दिशा में घूमना शुरू हो गया, यानी कि निगेटिव टू पॉजिटिव टर्मिनल। और स्विच ऑन करने के बाद तुरंत इन लोहे के बुरादों की दिशा आप लोग को बदलती हुई आप लोग को दिखाई दे रही है, यानी कि वो विरुद्ध दिशा में घूम रहे हैं। तो इस तरह से आयरन फिलिंग डालने के बाद इनका जो प्रवाह है वो बदल जाता है। इसी को हम लोग magnetic effect of electric current कहते हैं। सो स्टूडेंट्स, कैसा लगा आपको वीडियो? मज़ा आया ना? इस वीडियो द्वारा आपको ये बात तो अच्छे से समझ में आई कि विद्युत धारा और चुंबकीय क्षेत्र का बहुत नज़दीक का रिश्ता है। अब आपके सामने जो आकृतियाँ यहाँ पे दी गई है ना, इन आकृतियों के बारे में हम लोग ज़रूर देखेंगे। इस चुंबक सुई के आधार पर इसमें क्या बदलाव होता है। तो देखिए बेटा, आकृति में दर्शाए अनुसार एक विद्युत परिपथ जोड़िए। अब हम लोग को यहाँ पे एक सेल जोड़ना है, जो यहाँ पे दो सेल जोड़े हुए हैं तो इसको हम लोग बैटरी कहेंगे बेटा। तो इसके इस तरह के बैटरी के कनेक्शन को हम लोग को जोड़ना है, पॉजिटिव टर्मिनल जो है, और इस तरह से कुंजी को जाते हुए आप लोग को जोड़ना है, और निगेटिव टर्मिनल कुंजी के दूसरे सिरे को इस तरह से जोड़ना है, और फिर आप लोग को इस कुंजी को ऑन करना है बेटा। तो देखिए ए और बी ये जो सिरे हैं के बीच संयोजन तार की अपेक्षा मोटी सीधी तांबे की तार जोड़ना है। देखिए ए और बी के बीच में हम लोग को मोटी सीधी और तांबे की तार यहाँ पे लेनी है। अब उसके पास चुंबकीय सुई रखी है। अब हम लोग को क्या करना है, यहाँ पे इसके पास में एक चुंबकीय सुई रख देनी है। अब परिपथ की कुंजी खुली रखकर, मतलब इसको ऑन रखकर चुंबकीय सुई की दिशा देखिए। अब क्या होता है बेटा कि जैसे ही इसको हमने कुंजी को ओपन किया तो तुरंत इसमें से इलेक्ट्रिक प्रवाह जो है, यानी कि विद्युत धारा प्रवाह होना शुरू हो जाती है। अब परिपथ की कुंजी खुली रखकर चुंबकीय सुई की दिशा देखिए, बाद में कुंजी बंद करके चुंबकीय सुई दिशा दिशा देखिए। मतलब जब जैसे ही ये सुई बंद हो जाती है तो इसकी जो चुंबकीय सुई जो है इसकी दिशा अपनी जगह पर अपने आप आ, आ जाती है। और जैसे ही ये प्रवाह शुरू होता है तो ये इसकी दिशा बदल जाती है। ये इस तरह से आपको थोड़ी सी आड़ी घूमती हुई आप लोग को दिखाई देती है। तो क्या दिखाई देता है, तो अब सेल से जोड़े गए संयोजन तार उल्टे जोड़कर चुंबक की दिशा देखिए। अब देखिए बेटा, आकृति हम लोग को दूसरी देखनी है। इसमें हम लोग को क्या करना है, इस जो बैटरी के कनेक्शन हमने यहाँ पे किए हुए थे ना, ये उल्टे करने हैं। यानी कि पॉजिटिव की जगह पे निगेटिव टर्मिनल लेना है और निगेटिव की जगह पे पॉजिटिव टर्मिनल देना है। और फिर यही चुंबक सुई का हम लोग को निरीक्षण करना है। और जैसे ही ये विद्युत प्रवाह इसमें से जाना शुरू होती है, कुंजी हम लोग खुला ओपन करते हैं, खुली करते हैं, तो तुरंत इसका जो प्रवाह है, ये ये जो प्रवाह है इस तरह से बदलता हुआ आप लोग को दिखाई देगा बेटा। From negative to positive terminal की तरफ इस तरह से विद्युत का प्रवाह होता हुआ आपको दिखाई देता है। और ये जो सुई है वो इस दिशा में घूमती हुई आप लोग को दिखाई देती है, निगेटिव टर्मिनल की तरफ। तो विद्युत धारा की दिशा और चुंबकीय सुई की स्थिति का कोई संबंध पता चलता है क्या? हाँ जरूर, इसमें बिल्कुल संबंध है बेटा कि जैसे ही विद्युत धारा की दिशा बदलती है तो सुई की भी दिशा आप लोग को बदलती हुई आप लोग को दिखाई देती है। इसका ये हम लोग इसका संबंध इसके साथ जोड़ सकते हैं। सो स्टूडेंट देखिए, हम अगले पेज 51 52 पेज नंबर पर यह प्रयोग द्वारा हमने क्या सीखा, यहाँ पे बताया गया है कि तार में विद्युत धारा के द्वारा चुंबकीय प्रभाव दिखाई देता है, है ना। विद्युत धारा तार के द्वारा चुंबकीय प्रभाव से सुई को आकर्षित करती है और उसमें बदलाव आप लोग को डिफ्लेक्शन वो सुई दिखाती है। इसका अर्थ यह है कि विद्युत और चुंबकत्व का निकट का संबंध है। इसके विपरीत यदि किसी चुंबक को हिलाया और हिलता हुआ रखा तो क्या उसका विद्युत प्रभाव दिखाई देगा? अब देखिए स्टूडेंट, जैसे कि आपने वीडियो में देखा हुआ है, अभी थोड़ी देर पहले आप लोग के ग्राफिक वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, उसमें हमने चुंबकीय विद्युत चुंबकीय प्रभाव इसमें ये देखा था कि आप लोग को एक लोहे के बुरादे को उस कार्डबोर्ड पर रखकर घूमते हुए दिखाई दिया, है ना। और वो वृत्ताकार गति में घूम रहा था बेटा, और सेल की दिशा यदि हमने बदल दी तो उसकी दिशा भी बदल गई थी। तो ये लोहे का जो चूर्ण है या लोहे का बुरादा जो है वो अपनी दिशा तय करता है और वो चुंबकीय बल रेखाओं के आधार पर चुंबकीय क्षेत्र खुद निर्मित करके उसके चारों ओर गोल वृत्ताकार गति में घूमता हुआ आपको दिखाई देता है। तो है कि नहीं ये रोचक? तो यहाँ हम चुंबकीय क्षेत्र और ऐसे विद्युत चुंबकीय प्रभाव का अध्ययन करने वाले हैं। अंत में विद्युत चलित्र और विद्युत जनित्र का सिद्धांत, रचना और कार्य भी हम लोग समझने वाले हैं। तो ये जो विद्युत चलित्र और विद्युत जनित्र है ना, ये जो पार्ट है बेटा, ये अगले भाग में आप लोग को देखना है। परंतु उसके पूर्व मैं आपको इस महान वैज्ञानिक के बारे में जानकारी बताना चाहूँगा, जिनका नाम बहुत ही आदर सम्मान से लिया जाता है। वह थे वैज्ञानिक हांस क्रिश्चियन ऑस्टेड, जिन्होंने विद्युत चुंबकत्व को सबसे पहले स्पष्ट किया और उनका इस प्रयोग में बहुत ज़्यादा अमूल्य योगदान भी रहा है। सन 1820 में उन्हें ऐसा दिखाई दिया कि एक धातु के तार, मतलब कोई भी कॉपर तार हम लोग मान के चलते हैं, तांबे की तार के में विद्युत धारा प्रवाहित हुई तो तार के पास की चुंबकीय सुई कुछ कोण से विक्षेपित होती है और विद्युत और चुंबकत्व का संबंध उन्होंने ही नजर में लाया और फिर उससे ही आज की प्रगतिशील प्रौद्योगिकी विकसित हुई है। उसके सम्मान में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की इकाई को, मतलब देखिए बेटा, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की इकाई को क्या कहा जाता है यदि पूछा गया तो इसका जवाब होगा बेटा ओस्टेड। इन चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता की इकाई कौन सी होगी? ओस्टेड होगी। ये बात हमेशा आप लोग ध्यान में रखना। जैसे देखिए, जो हमने अभी थोड़ी देर पहले वीडियो में देखा कि एक तांबे की मोटी तार हमने ली थी और एक बैटरी का कनेक्शन हमने यहाँ पे दिया हुआ था। उस बैटरी के कनेक्शन के थ्रू हम लोगों ने यहाँ पे कुछ एक कार्डबोर्ड लिया हुआ है, जहाँ पे जिसे हम लोग हिंदी में गत्ता कहते हैं, और गत्ते के बीच में एक होल दिया हुआ है, छेद बनाया हुआ है। उस छेद के बीच में से ये जो तांबे की तार जा रही है, सीधी तार आप लोग को दिखाई दे रही है, ये थोड़ी जाड़ी मोटी तार हम लोग को लेनी हुई है, लेनी है, है ना। और यहाँ पे कुछ आकृति में दर्शाए गए अनुसार आप लोग को इस प्रयोग को करके देखना बेटा। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पे जो कार्डबोर्ड है इसमें आप लोग को जो प्रयोग करके बताया है, ये प्रयोग था चुंबकीय सुई द्वारा किया गया। तो और चुंबकीय सुई द्वारा आप लोग को इसमें निरीक्षण करना था कि इसमें किस तरह से बदलाव होता है। जब ये चुंबकीय सुई पास में लेके आते हैं तो इसमें क्या बदल होता है, और जब विद्युत धारा के दूर लेकर जाते हैं तो इसमें क्या बदलाव होता है। तो इसमें ये जो वृत्ताकार गति है, इसी डायरेक्शन में वो जो सुई है आप लोग को उसका डिफ्लेक्शन या घूमना आपको दिखाती है। और यदि हम लोगों ने इस चुंबकीय सुई की जगह पर इसको बदल कर चुम कुछ लोहे का चूर्ण या लोहे का बुरादा अगर लिया तो उसमें क्या बदलाव होते हैं लोहे का बुरादा लेने के बाद, तो ये भी हमने वीडियो में अच्छे से देखा हुआ है स्टूडेंट। तो चलते हैं, पढ़ते हैं आखिर इसमें क्या पूछा गया है। इसमें बताया गया है कि आकृति 4.6 में दर्शाए अनुसार परिपथ संयोजन कीजिए। गत्ते से आर पार जाने वाली मोटी तार में से जब बड़ी विद्युत धारा प्रवाहित होती है तब गत्ते पर तार के परितः विभिन्न स्थानों पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय सुई रखी जाने पर प्रत्येक स्थान पर चुंबकीय सुई निश्चित दिशा में स्थिर रहती दिखाई देती है। देखिए बेटा, जैसे जैसे इसमें से विद्युत धारा प्रवाहित होती जाएँगी तो ये चुंबकीय सुई एक निश्चित दिशा में स्थिर दिखाई देगी। उस दिशा को पुट्ठे पर पेंसिल से दर्शाई और उस दिशा को यदि हम लोगों ने पेंसिल से इस तरह से दर्शाए गए तो ये जो है वो वृत्ताकार गति अपने आप पेंसिल द्वारा आप लोग को बनाई हुई आखिरी में दिखेंगी। तो इस प्रयोग में कितनी विद्युत धारा लगेगी और कितने सेल और कितना विभवांतर लगेगा, तांबे की तार कितनी मोटी लेनी है, इन सब पर हम लोग को मतलब आप लोगों को शिक्षकों से चर्चा करनी है, मतलब हम लोगों से ही चर्चा करनी है और इसके बाद ये प्रयोग हम लोग करके देखेंगे। अब देखिए, स्कूल में हम लोगों ने ये प्रयोग ज़रूर करके देखा होता, लेकिन वीडियो द्वारा आप लोगों ने ये प्रयोग किस तरह से होता है ये अभी थोड़ी देर पहले देख लिया है। तो परिपथ में विद्युत धारा की दर्शाई गई दिशा संकेत मान्य दिशा है। विद्युत धारा कम अधिक करने पर क्या परिवर्तन दिखाई देता है? अब देखिए बेटा, जैसे ही इसकी विद्युत धारा हमने कम या ज़्यादा की तो इसमें थोड़ा परिवर्तन ये होगा कि जितनी दूर हम लोग वो सुई को लेके जाएँगे तो वो कोई डिफ्लेक्शन आपको नहीं दिखाएँगे, और जितनी पास हम लोग इस विद्युत धारा के पास लेंगे तो वो उसका डिफ्लेक्शन वो तुरंत दिखाता है। तो विद्युत धारा कम अधिक करने पर क्या परिवर्तन दिखाई देता है? चुंबकीय सुई को तार से थोड़ी दूर पर रखने पर क्या दिखाई देता है? उसका जो डिफ्लेक्शन है वो कम हो जाता है। अब चुंबकीय सुई के स्थान पर लोहे का बुरादा फैलाइए और देखिए तो लोहे का चूर्ण तार के परितः विशिष्ट वृत्ताकार स्थिति में स्थिर होता है। ऐसा क्यों होता है? इसलिए होता है बेटा कि उसके चारों ओर चुंबकीय बल रेखाएँ निर्मित होती हैं और प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा में चुंबकीयत्व होने की वजह से वह अपनी बल रेखाओं के चारों ओर अपनी जगह निर्धारित करती है और वो वृत्ताकार गति में घूमती हुई आप लोग को दिखाई देती है। इस बैटरी के कनेक्शन को आप लोगों ने यदि उल्टा कर लिया तो इनको ये जो लोहे का बुरादा होगा वो अपनी आप अपनी दिशा निर्धारित करेगा और वो उल्टी दिशा में घूमता हुआ आप लोग को दिखाई देगा, लेकिन समान इसमें चुंबकीय क्षेत्र तब भी निर्मित होता है। तो चुंबकत्व और चुंबकीय क्षेत्र का अध्ययन अपने पिछली कक्षा में किया हुआ है। तो लोहे का चूर्ण चुंबकीय बल रेखाओं के अनुरूप फैला हुआ दिखाई देता है, यानी कि एक सरल विद्युत चालक तार में से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के कारण प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के कारण तार के परितः चुंबकीय क्षेत्र निर्मित करता है और विद्युत धारा को परिवर्तित न करके तार के पास से दूर जाते समय चुंबकीय क्षेत्र कम हो जाता है। ये चुंबकीय क्षेत्र है जो है ना, ये क्या हो जाएगा बेटा, कम हो जाएगा जैसे जैसे दूर जाएँगे, और पास में आएँगे तो चुंबकीय क्षेत्र बढ़ जाता है और उसमें बल रेखाएँ, चुंबकीय बल रेखा अपने आप निर्मित हो जाती हैं।
इसलिए चुंबकीय बल रेखाएँ दर्शाने वाली समकेंद्रीवृत्त तार के पास से दूर जाते समय बड़े और विरल दिखाए जाते हैं। तार में से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा बढ़ाने पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता में वृद्धि होती है, यानी कि जितनी ज़्यादा विद्युत धारा प्रवाहित होगी उतना ज़्यादा चुंबकीय क्षेत्र निर्मित होगा और उसकी तीव्रता भी ज़्यादा होगी। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम लोग दाहिने हाथ के अंगूठे का नियम देखेंगे, जो कि विद्युत धारा के, के ऊपर ही आधारित है। तो स्टूडेंट्स आज का वीडियो आशा करता हूँ आप लोग को पसंद आया और अभी तक का जितना पोर्शन मैंने आप लोग को पढ़ाया हुआ है ये पूरा पोर्शन आप लोग अच्छे से करके रखेंगे, पढ़ाई करेंगे और जितना रिटर्न वर्क आप लोग का कंप्लीट हुआ है वो नित्य दिन आप लोग को पढ़ते रहना है। तब तक आप लोग अगले वीडियो में, अगले वीडियो तक वेट करिए और हंसते रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you class, take care, bye.